नमस्कार दोस्तो मैं लीना अपके अपने महानें पहला असा शुबदिन है जह की पूरे महीшणे भर इसमें काफी महतों रखते हैं कि वह सब भगवार मिश्णू से लेकर शिवजी से लेकर लक्षमिया से लेकर सब तक तो आज हम जानेंगे सोंबार की व्रत कथा कार्थिक मास्की तो एक नगर में बहुत ही धन्वान सावकार रहता था उसके घर में धन की कमी नहीं थी परन्तु वह बहुत दुखी था क्योंकि उसके करता था उसके इस भक्ती भाव को देखका एक समय माता पार्वती ने शिवजी से कहा कि हे नात यह सावकार आपका अनन्य भक्त है सदेव आपका व्रत और पूजन बड़ी शद्दा से करता है आपको इसकी मनोकामना पूर्ण करनी चाहिए शिवजी ने कहा कि हे पार्वत यह संसार कर्म चेत्र है जैसे किसान खेत में जैसे बीज वोता है वैसे ही फसल कारता है इसी तरह से मनुश्य संसार में जैसा कर्म करते हैं वैसा ही फल भोगते हैं माता पार्वती ने अतियंत आग्रे से कहा कि हे प्रभू यह आपका अनन्य भक्त है और अगर इसको किसी प्रकार का दुख है तो उसे आपका वश्य दूर करना चाहिए आप तो सदे अपने भक्तों पर दयालू होते हैं और उनके दुखों को दूर करते हैं यदि आप ऐसा नहीं करेंगे तो मनुश्य आपका पूजन वरत क्यों करेंगे तो माता पार्वती का ऐसा अगरत देखकर शिव जी कहने रगे कि हे पार्वती इसके कोई पुत्र नहीं है इसकी इसी चिंता में यह आती दुखी रहता है अब इसके भाग्य में पुत्र नहोंने पर मैं इस वारतालाब सावकार सुन रहा था तो इससे सावकार को नय तो प्रसंता हुई और नहीं दुख हुआ वह पूरी की समय शिवजी का ब्रत पूजन करने लगा अब कुछ समय के बाद में सावकार की स्री गर्व अती हुई घर में बहुत धूम धाम से खुशिया मनाए गई लेक सावकार बोला कि अभी तो इसको पड़ाई लिखाई के लिए काशी भेजो फिर उसके बाद में इनका विवा करेंगे अब सावकार ने बालक के मामा को बुला को उसको बहुत साधा धन देकर बालों को काशी पढ़ने भेजे अब रास्ते में जावे तो यग्ये ब्रामन क करावे दक्षिना देते वे जावे तो दोनों मामा भांजे यग्ये करते वे गए ब्रामन को भोजन कराते वे गए अब रास्ते में एक शहर पड़ा और उस शहर के राजय की कन्या का विवा हो रहा था परन्तु जो राजकुमार विवा करने के लिए आया था वो तो विचार आया कि क्यों ना इस लड़के को वर के रूप में ढून लिया जाए तो ऐसे मन में विचार करके राजकुमार के पिता ने उस लड़के और उसके मामा से बात कर लिए अब दोनों राजी हो गए दूले का बेश बना के उनको कपड़े पहना के घोड़ी पर बिठा नहीं है तो ऐसा विचा कर लड़के और उसके मामा से कहा यदि आप फेरो और कन्यादान के काम को भी करा दे तो आपकी कित्ती क्रपा होगी अब सेट का पुति जिस हमें जाने लगा तो उसके राजकुमार की चुनरी के पल्ले पर लिख दिया कि तेरा विवा मेरे साथ वो तो खुदी काना है अब मैं काशी जी पढ़ने जा रहा हूँ अब सेट की लड़के के जाने के पच्चा राजकुमारी ने जब अपनी चुनरी पर ऐसा लिखा हुआ पाया तो अंदे राजकुमार के साथ जाने से मना कर दिया अब उसने अपने माता पिता को सारी बात बता दी और कहा कि यह मेरा पती नहीं है मेरा विवा इसके साथ नहीं हुआ मेरा विवा तो जिसके साथ हुआ जो काशी जी पढ़ने गया है अब राजकुमारी के माता पिता ने अपनी गन्या को विदा नहीं किया और बारात वापस चली गई अब उदा सेट का लड़का म मेरी तबयत बिल्कुल भी ठीक नहीं है, तो मामा ने कहा कि अंदर जाकर सो जा, थोड़ी देर में उनके प्राण निकल गए, जब उसके मामा ने कहा कि उसका भांजा म्रत पड़ा, तो रोना पीटना मचा दूंगा, तो यग्य का काम अधूरा रह जाएगा, अब यग्य का क कि हेनात कोई दुख्या रो रहा है, इसके कष्ट को दूर कीजिए, जब शिव पारवती वहां पहुचे तो उन्होंने पाया कि वहां एक लड़का था, उसको आपने वर्दान से उत्पन हुआ है, तो शिव जी ने कहा कि हेनात इस बालक को और आयू दे दो नहीं, तो इस सिव जी की क्रिपास से उसका लड़का जीवित हो गया, अब इसके बाद में माता पारवती केलाश परवत चले गए, शिक्षपूर्ण होने पर, जब लड़का और उसके मामा यग्य करते हो ब्रामनों को भोजन कराते वे दक्षना देते वे घर की और चले, तो रास्ते मे उसी शहर में आए और जहां उस लड़के का वहां की राजकमारी से विवा हो रहा था, वहां जाकर उन्होंने यग्य प्रारम किया, लड़के के ससूर जी आए, राजग ने उनको पहचान लिया, बहल में ले जाकर उनके आवगत की, जैसे दास दासिया, सहीत आदर लड़की ने अपने माता-पिता को सारी बात बताई, इससे वे बहुत ही प्रसन हुए, शिव पार्वती जैसे आपने सेथ और उसके परिवार को दिया, प्रसे सभी को देना सुमाय व्रत कता, कहने सुनने हुकारा देने मालों को सब को देना, ये थी आज की सुमाय की व्र हुआत कता,